श्रीयकाल, अगर हार्ट में पेन हो, या फिर चेस्ट एडिया में पेन हो, तो ऐसे में एक्यू प्रेशर का ख्यार ट्रीटमेंट करना चाहिए, उसके बारे में बात कर लेते हैं, तो एक्यू प्रेशर के पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं, हमारे हैंड्स पर आते ह और उसके बाद यहां पर जो पॉइंट है इंडेक्स फिंगर पर जॉइंट पर मिडल फिंगर वाली साइड यहां पर जॉइंट पर एक्जेक्टली यह जो पॉइंट है यह पॉइंट कहलाएगा हाट थ्री पॉइंट और यहां पर बात कर लेते हैं यह जो यह वाला पॉइ कहलाएगा को बन्मेशनल वैसल 17-12 और इसे के उपर किडिनी 23-1 लेव ने भी इस तरीके से पॉइन की लोकेशन आईगी और रैट हैंड ऐस एस तरीके से वॉइयई की यहाँ पर हमने किस तरीके से ट्रीट्मेंट करना धैकं उसके बाहरे में बात बात कर लेते हैं यहां पर हमने डॉक्टर स्टेप के थ्रू इस तरीके से स्टार मैगनेट लगाना है जितने भी पॉइंस आपको बताए गए यहां पर आपने जैसे कि सबसे पहले P6 पॉइंट पर आपने इस तरीके से मैगनेट लगा लिया फिर आपने H3 पॉइंट पर इस तरीके से मैगन 63 पॉइंट पर आप नाइस से स्टार में लगाया लेफट हैंड Cathy ndس में हमने इससे तरीके से मागनेट्स लगाने हैं जैसे कि अपने लंगे और इन points को हमने patient को रात को सोने से पहले लगाना है और जब patient सुबा उठ जाए तो ये magnets आपने निकाल लेने हैं और यही जो magnets हैं यही same magnets by everyday आपने use करने हैं जब तक जो pain हैं जो chest में pain हैं या फिर heart में pain हैं जब तक ठीक ना हो जाए by everyday आपने रात को magnets को लगाना है और सुबा उतार देना है यही same magnets reusable हैं और यही same magnets आपने by daily use करने हैं तो आने वाले वीडियो में हम next के acupressure points के treatment के बारे में बात करते रहेंगे तो आप channel को ज़रूर subscribe कर दीजिए और video को ज़रूर share करिए ताकि आप लोगों की video कि थुरू help कर सके अगर किसी patient को किसी भी person को heart में या फिर chest में pain रहती है सच्छी आकाल चलते हैं